जय हिंद बच्चों, कैसे हैं आप लोग? बच्चों आज हम लोग डिस्कस करने वाले हैं allylic halogenation. तो आइए फिर जानते हैं क्या होता है allylic halogenation. Allylic halogenation in alkenes is an example of free radical substitution. बच्चों ध्यान रखिएगा, एल्कीन्स में allylic halogenation रिएक्शन होती है और allylic halogenation जो एल्कीन में हो रही है ये free radical सब्स्टिट्यूशन का एक एग्जाम्पल होता है। Generally, alkenes are halogenated at allylic carbon next to carbon double bond carbon by different reagents, namely N-bromosuccinimide, N-chlorosuccinimide, tertiary butyl hypochlorite etcetera. बच्चों एल्कीन्स में allylic कार्बन पर halogenation कराने के लिए अलग-अलग केमिकल रिएजेंट यूज करते हैं। उन केमिकल रिएजेंट्स में से तीन मेन केमिकल रिएजेंट हैं जो फ्रीक्वेंटली यूज किए जाते हैं। पहला है हमारा n bromosuccinimide, जिसको शॉर्ट में NBS से दिखाते हैं, ये उसका स्ट्रक्चर है जी। दूसरा है हमारा एन क्लोरोसक्सिनिमाइड, जिसको NCS से दिखाते हैं, ये उसका स्ट्रक्चर है जी, क्लियर है आपको। और तीसरा है जी हमारा टर्शियरी ब्यूटाइल हाइपोक्लोराइट, क्लियर हुआ। तो ये हमारे तीन मेन हेलोजिनेटिंग एजेंट हैं, लेकिन हम लोग जो आज पढ़ने वाले हैं halogenation of at allylic carbon, वो पढ़ेंगे NBS के थ्रू, क्लियर है। तो यहाँ पे सारे रिएक्शन, सारा प्रोसेस NBS के बारे में ही होने वाला है। NBS is more common halogenating agent for allylic halogenation and the reaction is known as Wohl-Ziegler reaction. अभी आपको बताया था कि यहाँ पर allylic halogenation, allylic कार्बन पर halogenation कराने के लिए जो मेन केमिकल रिएजेंट है उसका नाम है n bromosuccinimide. और जब एल्कीन्स में allylic कार्बन पर NBS की रिएक्शन कराते हैं तो प्रभु ये रिएक्शन कहलाती है वॉल जिगलर रिएक्शन। क्लियर नहीं हुआ तो चलिए एग्जाम्पल के साथ क्लियर कर लेते हैं हम। तो सर आप यहाँ पे देख सकते हैं कि जो आपको गिवन एल्कीन है उसका रिएक्शन NBS से करा रहे हैं CCl4 और HNU की सनलाइट के प्रेजेंस में, यहाँ पे यूवी भी हो सकता है। और ये जो डबल बॉन्ड से अगला कार्बन होता है जी, ये कहलाता है आपका allylic कार्बन। यहाँ पे आप देख सकते हैं इस वाले कार्बन के पास तीन H है, तो NBS ने यहाँ पे ब्रोमो एटम दिया है, ब्रोमो एटम ने यहाँ से एक H को सब्स्टिट्यूट किया है और CH3 कन्वर्ट हो गया है CH2Br में। क्लियर हुआ। तो आपने देखा कि यहाँ पे आपने एल्कीन का halogenation किया है NBS के थ्रू, तो ये रिएक्शन जो है ये कहलाती है वॉल जिगलर, या फिर आप बोल सकते हैं allylic कार्बन पर halogenation. क्लियर हुआ जी। क्वेश्चन कैसे भी आए आंसर एक ही होगा, बस आपको पहचानना है कि हेडिंग क्या लिखना है। Reaction of NBS is highly regioselective as it occurs only on saturated और alpha carbon of alkene, alkyne and benzene.
बच्चों ध्यान रखिएगा कि जब हम लोग एल्कीन में Nbs की रिएक्शन कराते हैं तो ये एक हाईली रीजियो सिलेक्टिव रिएक्शन का उदाहरण होता है। भाई कोई पूछ ही ले कि रीजियो सिलेक्टिव रिएक्शन क्या होती है, उसका एग्जांपल दीजिए, तो भी आप वहां पर ये वाले रिएक्शन लिख सकते हैं। क्लियर है जी? क्यों? क्योंकि इसमें केवल एक ही प्रोडक्ट बनता है, इसमें जो रिएजेंट होता है वो केवल एक ही साइट पे अटैक करता है, दूसरी पॉसिबल साइट पे अटैक नहीं करता है, इसीलिए ये रिएक्शन रीजियो सेलेक्टिव कहलाती है। अब आप यहां पे देखिए एल्कीन लिखा हुआ है, क्लियर है जी। ये आपका एल्काइन है, ये आपका बेंजीन डेरिवेटिव है, मिथाइल बेंजीन टोलिन भी बोल सकते हैं आप इसको। तो देखिए यहाँ पे हमने पहले एल्कीन लिया, तो एल्कीन की अगर बात करें तो डबल ही बॉन्डेड कार्बन से अगला कार्बन चाहे राइट में हो या लेफ्ट में हो वो अल्फा कार्बन कहलाएगा। आप देखिए उसका टाइप क्या है, ये सैचुरेट कार्बन है, sp3 hybridise है, तो ये कार्बन आपका एलाइलिक होगा। इसी तरह इस एल्काइन में देखिए तो यहाँ पर ट्रिपल बॉन्डेड कार्बन, जो कार्बन ट्रिपल बॉन्ड से जुड़े हुए हैं उन कार्बन से राइट में देखिए, लेफ्ट में देखिए क्या कोई सैचुरेट या sp3 hybridise carbon है, तो आप देख सकते हैं यहाँ पे ये वाला कार्बन जो है अल्फा कार्बन वो हमारा sp3 hybridise saturate है, तो ये भी हमारा एलाइलिक कार्बन होगा। यहाँ पे बेंजीन से देखिए, आप जानते हैं बेंजीन में तीन अल्टरनेट डबल बॉन्ड होते हैं और उससे अगला कार्बन जो यहाँ पे सी एस थ्री है ये हमारा अल्फा कार्बन भी है और ये सैचुरेट भी है, तो ये भी एलाइलिक कार्बन होगा। तो अगर आप देखें इन तीनों कंपाउंड में, एल्कीन में, एल्काइन में और मिथाइल डेरिवेटिव में, अगर आपको इन अल्फा कार्बन पे या इन एलाइलिक कार्बन पे अगर आपको रिएक्शन कराना है, halogenation कराना है Nbs के थ्रू, Nbs यूज करके, तो केवल रिएक्शन यहीं पर होने वाला है, किसी भी मल्टीपल बॉन्ड पर नहीं होगा। क्लियर है? इसीलिए ये रिएक्शन रीजियो सिलेक्टिव कहलाती है, क्योंकि प्रोडक्ट मेनली एक ही बनने वाला है, एक ही बनता है। कैसे, आइए देखते हैं। अब आप देखिए यहाँ पे हमने कंडीशन लगा दी है, तीनों रिएक्शन में हमको एलाइलिक या अल्फा कार्बन पे रिएक्शन करानी है, कंडीशन सेम है, Nbs लिया हुआ है, CCl4 solvent में सनलाइट या यूवी की प्रेजेंस में रिएक्शन कराएंगे, तो देखिए रिएक्शन हो कहाँ रहा है, एलाइलिक या अल्फा कार्बन पे हो रहा है हमारा ब्रोमिनेशन। क्यों? क्योंकि Nbs है हमारा यहाँ पर केमिकल रिएजेंट जो यहाँ पे halogenation या ब्रोमिनेशन कर रहा है। देखिए यहाँ पर भी हुआ एल्काइन वाले केस में, और बेंजीन डेरिवेटिव में केवल रिएक्शन यहाँ पे हो रहा है। तीनों रिएक्शन में केवल एक ही मेजर या एक ही प्रोडक्ट बन रहा है, इसीलिए Nbs की रिएक्शन जो होती है प्रभु वो रीजियो सिलेक्टिव होती है। अब एक सवाल जो सबको परेशान कर रहा होगा वो सवाल ये है कि सर एलाइलिक कार्बन पर हमको रिएक्शन जो हम लोग ब्रोमिनेशन करा रहे हैं Nbs का यूज करके, उसकी जगह हम लोग डाइब्रोमिन भी तो ले सकते हैं।
ब्रोमिनेशन सर डाइब्रोमीन के भी थ्रू पॉसिबल है, वो क्यों कहीं यूज नहीं कर रहे हैं, वो क्यों यूज नहीं कर रहे हैं? तो आइए जानते हैं Nbs क्यों ब्रोमीन से बेहतर है। Bromination by Br2 results in poor yield of product and unwanted side products. बच्चों ध्यान रखिएगा, अगर आप एलाइलिक कार्बन पर डाइब्रोमीन यूज करके ब्रोमिनेशन कराना चाहते हैं तो वो ऐसे में जो आपका डिजायर्ड या टारगेट कंपाउंड है जो आपको मेनली बनाना है उसकी यील्ड, उसकी अमाउंट तो कम हो जाएगी, लेकिन साइड में अनवांटेड जो साइड प्रोडक्ट है उनकी मात्रा बढ़ जाएगी। यानी जो चाहिए वो है कम और जो नहीं चाहिए वो मिलेगा आपको हरदम, है ना, ऐसा नहीं चलेगा जी। तो ये Br2 का यूज जो है यहाँ पे ब्रोमिनेशन कराने के लिए एलाइलिक कार्बन में सुटेबल नहीं होता है। Handling of dibromine is problematic. बच्चों ब्रोमीन, डाइब्रोमीन जो होता है ये एम्प्यूल्स में आता है, जिसे इंजेक्शन आता है, लिक्विड होता है और ये हाईली वोलेटाइल लिक्विड होता है और उसको हैंडल करना इजियर नहीं होता है, डिफिकल्टी होती है इसको हैंडल करने में, इसको यूज करने में। NbS is dissolved less in CCl4, so it supplies required low amount of bromine. It results into targeted product only. बच्चों होता क्या है कि आपने अभी देखा था पीछे कि NbS जब आप रिएजेंट लेते हैं तो वहां पे सोलवेंट यूज होता है CCl4। लेकिन मजे की बात यह कि जो NbS होता है वो CCl4 solvent में कम डिसोल्व होता है, तो जब कम डिसोल्व होगा तो रिएक्शन के अंदर जो NbS डाइब्रोमीन रिलीज करता है उसकी अमाउंट भी कम हो जाती है और वो थोड़ी थोड़ी अमाउंट में मिलता है, थोड़ी थोड़ी मात्रा में मिलता है और जितना मिलता है वो रिएक्शन में कंज्यूम होता जाता है, इसलिए वहां पर साइड प्रोडक्ट बनने के चांस कम हो जाते हैं। जितनी अमाउंट बनती है डाइब्रोमीन की उतनी ही यूज होती रहती है और इस रिएक्शन में डाइब्रोमीन Br2 की अमाउंट ज्यादा नहीं बन पाती है, इसलिए साइड प्रोडक्ट नहीं बनता है, केवल वही बनता है जो आपका टारगेट या डिजायर्ड प्रोडक्ट होता है। क्लियर है? यही इस रिएक्शन को रीजियो सिलेक्टिव बनाता है। Handling of NbS is very easy and regioselective. बच्चों भी बताया था आपको कि जो ब्रोमीन होता है उसको हैंडल करना इजी नहीं होता है, लेकिन NbS जो होता है वो क्रिस्टलाइन सॉलिड फॉर्म में मिलता है और इसको हैंडल करना डाइब्रोमीन की कंपेयर में, कंपैरिजन में बहुत ही इजी और हैंडी होता है। क्लियर है आपको? अब मैं आपको ये रिएक्शन की हेल्प से दिखाता हूं। ये हमारा साइक्लोपेंटीन है, आप जानते हैं यहाँ पे हम लोग ब्रोमिनेशन कराना चाहते हैं, मोनो ब्रोमो डेरिवेटिव चाहते हैं, एलाइलिक कार्बन पर रिएक्शन कराना चाहते हैं, उसके लिए हमने डाइब्रोमीन लिया है और दूसरी कंडीशन हमने NbS मेंटेन की है, CCl4 solvent है और सनलाइट है। अब देखिए जब हम लोग ब्रोमीन यूज करते हैं तो अल्फा कार्बन पे रिएक्शन तो होती है, लेकिन उससे ज्यादा बनने वाला होता है डाइब्रोमोसाइक्लोपेंटेन जो अनवांटेड है। भाई हमको तो ये चाहिए, लेकिन सर ये तो माइनर है, मेजर तो आपका डाइब्रोमोसाइक्लोपेंटेन बन गया है, तो डिजायर्ड हो गया है कम, अनवांटेड हो गया है ज्यादा। अब बात करते हैं N B S। N B S ने किया है वादा, एलाइलिक कार्बन पे रिएक्शन कराएगा, केवल एक ही जगह रिएक्शन होगी क्योंकि दोनों पोजीशन आइडेंटिकल है, सेम है। अब यहाँ पे N B S जो है मोनोब्रोमिनेशन करेगा इस वाले कार्बन पे या इस पे, जहां पे चाहे आप दिखा सकते हैं। तो ये केवल सिंगल मेजर प्रोडक्ट बनता है जब आप N B S use करते हैं। यही तो आपको ऊपर समझाया था कि जो N B S होता है वो डाइब्रोमीन से ज्यादा बेहतर रिएजेंट है। अब बात करेंगे N B S की एलाइलिक कार्बन पे होने वाली रिएक्शन की मैकेनिज्म की। पहला स्टेप जो आप देख रहे हैं यहाँ पे, जो डाइब्रोमीन होती है वो सनलाइट या यूवी की प्रेजेंस में ब्रोमाइड रेडिकल प्रोड्यूस करती है। सर कंफ्यूज मत होइए, ये डाइब्रोमीन वही है जो CCl4 solvent में N B S release करता है। अगले स्टेप में आप देख सकते हैं कि जो आपका यहाँ पे एलाइलिक कार्बन है वहां पर आपका होमोलिटिक फिजन होता है, जिससे यहाँ पर H रेडिकल और यहाँ पर एलाइलिक रेडिकल बनता है। ये हाइड्रोजन रेडिकल जो होता है ये ब्रोमाइड रेडिकल के साथ कंबाइन होके HBr बना लेता है और दे जाता है आपको एलाइलिक रेडिकल। क्लियर है आपको? तो ये हुआ आपका इनिशिएशन स्टेप और ये हुआ आपका प्रोपागेशन। बच्चों अगले स्टेप में देखिए, ये आपका n bromosuccinimide है, ये जो HBr बना है ये यहाँ पर आता है और यहाँ से ये ब्रोमीन को ले लेता है, क्लियर है, और Br2 release होती है। यही वो Br2 है जिसकी मैं बात कर रहा था, क्लियर है आपको। ये बन गया है आपका सक्सिनिमाइड, क्लियर है। सक्सिनिमाइड ने CCl4 solvent में डिसोल्व होकर सारी ब्रोमीन रिलीज कर दी है और जैसी ब्रोमीन रिलीज होती है तुरंत ये रिएक्शन का रेट बढ़ने लगता है। अब सर देखिए आखिरी स्टेप की बात करते हैं तो यहाँ पे एलाइलिक रेडिकल जो है वो डाइब्रोमीन के साथ रिएक्शन करेगा। डाइब्रोमीन जो है आप जानते हैं रेडिकल देता है, ब्रोमाइड रेडिकल, क्लियर है। तो यहाँ से रेडिकल निकलेगा और वो यहाँ पर इस एलाइलिक रेडिकल एलाइलिक कार्बन पे कंबाइन हो जाएगा, ये बन जाएगा आपका, क्लियर है, डिजायर्ड प्रोडक्ट। क्लियर हुआ, एलाइलिक कार्बन पे आपको ब्रोमो एटम आ चुका है और साथ में ये ब्रोमाइड रेडिकल रिएक्शन में चलता रहता है जब तक ये कंज्यूम ना हो जाए। क्लियर हुआ जी आपको? तो बच्चों ये थी आपकी एलाइलिक कार्बन पे N B S रिएक्शन की मैकेनिज्म। अब बात करेंगे सर प्रैक्टिस प्रॉब्लम की, तो यहाँ पे हमने केवल दो ही प्रॉब्लम आपको दी है। तो ये साइक्लोहेक्सीन है, यहाँ पे N B S और डाइब्रोमीन लिया हुआ है। ब्रोमिनेशन कराने के लिए आपको बताना होगा प्रोडक्ट क्या बनेगा, प्रैक्टिस कीजिएगा। ऐसा एग्जाम्पल हमने पीछे लिया था।
यहाँ पे देखिए ये हमारा एल्कीन है, यहाँ पे हमने केवल NBS और CCl4 लिया है। यहाँ पे आप सनलाइट ले सकते हैं, तो आपको बताना है प्रोडक्ट क्या बनेगा। तो ये दोनों क्वेश्चन के आंसर आप हमको बताइए, क्लियर है। आप हमको आईयूपीएसी नेम लिख के भेज सकते हैं क्योंकि स्ट्रक्चर लिखना पॉसिबल नहीं होता है। आप चिंता मत कीजिए, अगर आपको डाउट होगा तो कमेंट सेक्शन में बताइए, हम डाउट जरूर क्लियर करेंगे। तो, तो बच्चों आज हमने जाना एलाइलिक कार्बन पे halogenation या ब्रोमिनेशन कैसे होता है, n bromosuccinimide regioselective reaction कैसे देता है, एलाइलिक कार्बन पे फ्री रेडिकल सब्स्टिट्यूशन कैसे होता है, वॉल जिगलर रिएक्शन क्या होता है। क्वेश्चन अनेक पर जवाब एक। आज का वीडियो होपफुली आपको क्लियर हुआ होगा। Thanks for watching.